हेलो फ्रेंड्स, आज हम Bihar board का Class 8 का यहाँ पे देख सकते हैं आपका Hindi का पेपर लेके आ चुके हैं। तो आपका जो फाइनल एग्जाम होने वाला है तो ये आपका लास्ट पेपर हम डाल रहे हैं। ये आपका एकदम आपका 100% इसमें से आपका जितना भी क्वेश्चन आपका पूछेगा 100% इसमें से आपका टोटल प्रश्न इसी में से आएगा। ठीक, आप पहले इस पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा, एग्जाम दे दीजिएगा और उसके बाद इस वीडियो में आइएगा और फिर बताइएगा कि आपका कितना क्वेश्चन लड़ा था। ठीक, हम आपको बोलते हैं कि आपका फाइनल एग्जाम है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इस वीडियो को आप पूरा देख लीजिएगा, जितना भी आपका क्वेश्चन आएगा कमेंट में जरूर आके बताइएगा। ठीक, हम आपको बोलते हैं कि 100% आपका नंबर जो है 100% आपका नंबर आ जाएगा यदि आप इस वीडियो को देख लीजिएगा तब। ठीक, तो सबसे पहले अपने जिला का नाम जरूर कमेंट कर दीजिएगा। और ये जो वीडियो बना रहे हैं ये सभी जिला के लिए है, याद रखिएगा ये सभी जिला के लिए है। इसमें कुछ क्वेश्चन थोड़ा बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, लेकिन आपको करना क्या है कि एक को एक वीडियो को यही एक वीडियो को इधर उधर वीडियो नहीं देखिए, आप सर्च करके इधर उधर वीडियो नहीं देखिएगा, केवल इसी वीडियो को आप देख लीजिए। एक वीडियो को आपका पूरा क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा, आपका पूरा क्वेश्चन इसी वीडियो में से आ जाएगा। ठीक, तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। आपका जितना भी क्वेश्चन लड़ जाएगा, आपका क्वेश्चन लड़ जाएगा तो एग्जाम के बाद आप कमेंट आप कीजिएगा इसी वीडियो पे कि आपका कितना क्वेश्चन लड़ा है। ठीक, टोटल बच्चे को हम बोल रहे हैं कि आपका क्वेश्चन लड़ेगा तो इस वीडियो में आकर कमेंट कीजिएगा कि आपका कितना क्वेश्चन इसमें से लड़ा था। ठीक, तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 से हम स्टार्ट करते हैं। आपका वार्षिक परीक्षा 2024 का है। ठीक, तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 से हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है यहाँ पे देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 1 है यहाँ पे। जल्दी जल्दी से बहुत सारे क्वेश्चन को कर लेते हैं, एक बार देख लीजिएगा, आपको ये क्वेश्चन आपके सामने आएगा तो तुरंत इसका आप आंसर बता दीजिएगा। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर 1 आपका रहने वाला है कि दिए गए विकल्पों में सही उत्तर चुनकर सही का निशान लगाए, जो कि आपका पहले ही क्वेश्चन 10 मार्क्स का रहेगा। ठीक, पहला क्वेश्चन है आपका कि तू जिंदा है तो तू जिंदा है तो कविता के कवि हैं, कविता के कवि कौन है? तो शंकर शैलेंद्र है, शंकर शैलेंद्र। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? क हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे कि बाल गोविंद भगत किसे साहब मानते थे? किसे साहब मानते थे? तो आपको कबीरदास को साहब मानते थे। कबीरदास को याद कर लीजिए, कबीरदास को साहब मानते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे कि किनके दोहे के लिए गागर में सागर भरने की बात कही गई है? गागर में सागर भरने की बात कही गई है तो बिहारी की। यहाँ पे क्या हो जाएगा? बिहारी की। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि चिकित्सा का चक्कर किस प्रकार की, किस प्रकार की रचना है? किस प्रकार की रचना है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? व्यंग है। सही आंसर क्या हो जाएगा? व्यंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे कि सुदामा श्री कृष्ण के कौन थे? सुदामा श्री कृष्ण के कौन थे? तो बाल सखा थे। क्या थे? बाल सखा थे।
श्री कृष्ण के बाल सखा थे सुदामा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि पर्यायवाची शब्दों का मिलान कीजिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक। दस मार्क्स का क्वेश्चन है, स्तंभ अ को स्तंभ ब से मिलान करना है, ठीक। पहला है आपका फिरंगी, तो फिरंगी का क्या हो जाएगा, फिरंगी किसे कहते थे, तो अंग्रेजी, जो अंग्रेज होता था उसी को फिरंगी कहते थे, ठीक। दूसरा है आपका निष्कर्ष, निष्कर्ष के मतलब क्या होता है, नतीजा, आपका क्या नतीजा हुआ, क्या निष्कर्ष निकला उससे, ठीक। नेक्स्ट है आपका कि वरिष्ठ, वरिष्ठ मतलब होता है संतान होता है, वरिष्ठ मतलब संतान होता है, ठीक। नेक्स्ट है आपका कि प्रादुर्भाव, प्रादुर्भाव का क्या हो जाएगा, प्रकट होना हो जाएगा, प्रकट होना हो जाएगा। और लास्ट है आपका विपदा, विपदा मतलब दुख होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे है कि खाली जगहों को भरिए, खाली जगहों को भरिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है आपका कि आज डॉट डॉट साल से युद्ध हो रहा है। आप कहानी पढ़ेंगे तो आपको पता होगा कि आज चार साल से युद्ध हो रहा है, ठीक। आप कहानी पढ़ेंगे तो आपको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे चार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे कि तुम्हारी निंदा वही करेगा जिसकी तुमने क्या की है, भलाई की है, जिसकी तुमने भलाई की है वही तुम्हारी निंदा करेगा, ठीक। तो ये सभी क्वेश्चन आप ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, ठीक। एक बार वीडियो को देख लीजिएगा तो आपका फाइनल एग्जाम एकदम बहुत ही अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। इस, इस परीक्षा में आपको पास होना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है। इसी को याद रखते हुए आप पेपर को पूरा ध्यान से पढ़िए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे है कि धन उनके पास, धन उनके पास अतिथि के समान, अतिथि के समान अल्प अल्पावधि तक ही टिकते टिकने आता है, तिथि के समान होता है, अतिथि के समान, ठीक। अतिथि के समान धन आता है, तुरंत चला भी जाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हुई वीरता के की वैभव के साथ, हुई वीरता के वैभव के साथ सगाई झांसी में, सगाई झांसी में हो जाएगा, यहाँ पे सगाई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि द्वार खरो, द्वार खरो द्विज दुर्बल, दुर्बल देखी रहियो चकी सो, रहियो चकी सो वसुधा अभिरामा, वसुधा यहाँ पे हो जाएगा वसुधा अभिरामा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, जितना क्वेश्चन आपको करा रहे हैं इसी में से आपका हंड्रेड परसेंट आपका आएगा। तो एक बार वीडियो को देख लीजिएगा, आपका पूरा बुक क्लियर हो जाएगा, पूरा क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। आपको मात्र थोड़ा सा ही आपको गेस किया हुआ है, थोड़ा सा आपका प्रश्न है, जितना भी आपका जिस सेट में से आपका क्वेश्चन तैयार होता है उसी सेट का हम क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं, ठीक। उसमें से एक सेट आपका आ जाएगा, ठीक, कोई एक सेट आपका आ जाएगा, ठीक। तो सभी सेट को कर लीजिए, सभी सेट को कर लीजिए, ऐसे सभी सेट कर लीजिएगा तो आपका जो जिला रहेगा, आपका कोई एक पूछ देगा उस जिला में एक पूछ देगा, उस जिला में एक पूछ देगा, तो आपका भी तो इस पेपर, इसमें पेपर है। तो सभी क्वेश्चन को आप जरूर देख लीजिएगा, ठीक। और बाद में आप कमेंट कीजिएगा एग्जाम के बाद। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एक से फिर से देखते हैं।
पहला वही चीज़ है सेम टू सेम कि सही सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाना है, जो कि आपका दस मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि अशोक का शस्त्र त्याग किस विद्या की रचना है, किस विद्या की रचना है? तो इसका सही आंसर एकांकी हो जाएगा, इसका सही आंसर एकांकी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि नए हाथ को किसके समान कहा गया है, नए हाथ को किसके समान कहा गया है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जूही के समान कहा गया है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि विक्रमशिला कहाँ अवस्थित है, विक्रमशिला किस जिले में अवस्थित है विक्रमशिला, ठीक। तो इसका सही आंसर भागलपुर हो जाएगा, इसका सही आंसर भागलपुर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि ईदगाह कहानी के लेखक कौन है, ईदगाह कहानी के लेखक प्रेमचंद हैं, प्रेमचंद हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक, क हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि हामिद की दादी का नाम क्या था, हामिद की दादी का नाम क्या था? तो का, क्या नाम था? अमीना नाम था, ठीक, अमीना नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, यहाँ पे देखिएगा कि स्तंभ क को स्तंभ ख से मिलान कीजिए, जो कि आपका दस मार्क्स का क्वेश्चन है। स्तंभ क को स्तंभ ख से, पहला शब्द दिया हुआ है, दूसरा में अर्थ दिया हुआ है, ठीक। तो पहला है आपका पराधीन, पराधीन का क्या हो जाएगा? दूसरे के अधीन हो जाएगा, पराधीन का मतलब दूसरे के अधीन है, ठीक। अगला है वारिस, तो वारिस का क्या होता है? अभी ही बताए थे, वारिस मतलब संतान होता है, ठीक। विपदा, विपदा का मतलब क्या होता है? अभी बताए थे, दुख होता है। वही क्वेश्चन को रिपीट कर रहा है, तो आपको केवल एक बार देख लीजिएगा तो आपको पूरा कंठस्थ हो जाएगा, ठीक। अगला है आपका ध्येय, ध्येय मतलब क्या होता है? लक्ष्य होता है, ठीक। अगला है दाड़िम, दाड़िम का मतलब अनार होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है तीन नंबर कि खाली जगहों को भरिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक। पहला क्वेश्चन आपका कि ईर्ष्या का काम, ईर्ष्या का काम क्या है? तो यहाँ पे जलाना है, ईर्ष्या का काम जलाना हो जाएगा, यहाँ पे जलाना लिख दीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निराला जी ने डॉट डॉट पत्रिका का संपादन किया, निराला जी ने किस पत्रिका का संपादन किया था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मतवाला का, मतवाला हो जाएगा सही आंसर, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि पूछत दीन दयाल को धामू बतावत अपनो नाम, अपनो नाम क्या हो जाएगा? सुदामा बता रहा था, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि सुदामा चरित्र के लेखक, सुदामा चरित्र के लेखक कौन थे? नरोत्तम दास थे। कौन हो जाएगा? नरोत्तम दास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि नर की अरु नल नीर की, नल नीर की गति, यहाँ पे गति एक करी जोए, यहाँ पे गति हो जाएगा, ठीक, यहाँ पे गति लिख दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे चार नंबर देखते हैं। चलिए तो वही सेम प्रश्न है, इसलिए हम बोल रहे हैं चार नंबर देखते हैं, ठीक। आपको क्या करना है, सेम प्रश्न है, सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाना है, जो कि आपका दस मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन को। चलिए पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है चलिए तो देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि अभी उम्र कुछ कुछ तेईस की थी, मनुज नहीं अवतारी थी, यह किस पंक्ति, यह पंक्ति किस पाठ से संबंधित है? किस पाठ से संबंधित है? तो झांसी की रानी से संबंधित है, झांसी की रानी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम क्या है? तो निंदा है। ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम क्या हो जाएगा? निंदा हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि दीनबंधु किस कवि को कहा गया है? दीनबंधु किस कवि को कहा गया है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जानकी बल्लभ शास्त्री हो जाएगा, जानकी बल्लभ शास्त्री हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि बाल गोविंद भगत क्या थे? बाल गोविंद भगत क्या थे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बाल गोविंद भगत क्या थे? ग का यहाँ पे क्रो, क्रो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ग का सूर्यकांत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हो जाएगा। इसमें सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हो जाएगा। ठीक, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को दीनबंधु कवि किस की कवि को कहा जाता था? तो दीनबंधु सूर्यकांत त्रिपाठी हो जाएगा। ठीक, चलिए तो घ, घ नंबर देखते हैं। घ नंबर क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि बाल गोविंद भगत क्या थे? बाल गोविंद भगत क्या थे? तो साधु थे। ठीक, साधु हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि विक्रमशिला कहाँ अवस्थित है? अभी ही क्वेश्चन करवाए थे, विक्रमशिला भागलपुर में अवस्थित है, विक्रमशिला भागलपुर में अवस्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है। ठीक, पहला है क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, यहाँ पे क्या हो जाएगा कि सुमति न पावही पु, पु, परे कुमति, कुमति के धंध, तो इसका क्या हो जाएगा? संगति, संगति सुमति न पावर पावही पर परे सुमति के धंध, यहाँ पे क्या हो जाएगा? तो संगति हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट है आपका कि मेरे अल्लाह, मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, बुराई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि दूर दुनिया का मेरे दास से, मेरे दास से अंधेरा जा, अंधेरा जाए, अंधेरा जाए हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि मैं कहता, मैं कहता निर्मोही, मैं कहता निर्मोही रहिए, तू रहता है मोही रे। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि काम को, काम को आरंभ कर करके यो नहीं जो छोड़े ते, यो नहीं जो छोड़ते, आरंभ हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि तीन नंबर के स्तंभ क को स्तंभ ख से मिलान कीजिए। ठीक, दिए गए शब्दों से मिलान कीजिए, स्तंभ क को स्तंभ ख से। यहाँ पे आपका दस मार्क्स का क्वेश्चन है। ठीक, पहला है आपका चमन, तो चमन का क्या हो जाएगा यहाँ पे? चमन का हो जाएगा फुलवाड़ी। चमन किसको कहते हैं? फुलवाड़ी को। ठीक, नेक्स्ट है आपका हिमायत, तो हिमायत का क्या हो जाएगा? मलाई हो जाएगा, हिमायत का मलाई हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका करिश्मा, करिश्मा का मतलब होता है चमत्कार होना। ठीक, नेक्स्ट है आपका मुल्क, मुल्क मतलब देश होता है, अपना मुल्क अपना देश। ठीक, अगला है मनुज, मनुज मतलब मनुष्य। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि पाठ के आधार पर सही कथन के सामने सही का तथा गलत कथन के सामने गलत का चिन्ह लगाना है। तो पहला क्वेश्चन आपका कि श्रीचंद कमजोर था, तो इसका गलत हो जाएगा, श्रीचंद कमजोर नहीं था, ठीक। नेक्स्ट है आपका कि श्रीचंद अपने काम में दक्ष था, तो इसका एकदम सही आंसर हो जाएगा, श्रीचंद अपने काम में दक्ष था, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि खेमा ग्राहकों को चाय चाय देता पानी पिलाता था, इसका सही आंसर एकदम सही हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि संजू को किताबें पढ़ने का शौक था, संजू को किताबें पढ़ने का शौक नहीं था, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम क्रोध है, तो ये आपका गलत हो जाएगा, निंदा है उसकी बड़ी बेटी का नाम, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है दो नंबर कि स्तंभ क के समासों का मिलान ख, स्तंभ ख के में दिए गए शब्दों में कीजिए, शब्दों में कीजिए। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, दो का सही आंसर ऑप्शन दो का क्या हो जाएगा, स्तंभ क को स्तंभ ख से मिलाना है, तो स्तंभ क के पहला क्वेश्चन क्या है, अव्यय भाव, अव्यय भाव का सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, यथाशक्ति, अव्यय भाव का यथाशक्ति, इसको एकदम याद कर लीजिए, आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक। अगला है तत्पुरुष, तत्पुरुष का क्या हो जाएगा यहाँ पे, राष्ट्रपति, राष्ट्रपति तत्पुरुष समास है, ठीक, राष्ट्र का पति तत्पुरुष समास, कर्मधारय है। और नेक्स्ट है आपका कर्मधारय, तो कर्मधारय कौन है यहाँ पे, पीताम्बर, पीत जो रंबर जो आपका है कर्मधारय है। द्वंद्व है तो भाई बहन दोनों पद प्रधान है, भाई बहन बहुव्रीहि जिसे विशेष अर्थ निकले तो नील गाय हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। क्वेश्चन नंबर तीन है आपके यहाँ पे कि खाली जगहों को भरिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है, दस मार्क्स का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है आपका कि खेमा की सारी दुनिया, खेमा की सारी दुनिया डॉट डॉट के होटल में सिमट आई, कसारा के होटल में, ठीक, कसारा के होटल में सिमट आई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, का यह तरुवर पीपर, किसका यह तरुवर पीपल, कानन का, कानन का यह तरुवर पीपर, कानन यहाँ पे हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट है आपका कि जो दीनों, जो दीनों के बंधु हो उन्हें, जो दीनों के बंधु उसे दीन बंधु कहते हैं, ठीक, उसे दीन बंधु कहते हैं। कौन वाला दीन हो जाएगा, हर्षिकार दिन वाला ये दिन हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे कि वेदना का अर्थ, वेदना का अर्थ दुख होता है, ठीक, वेदना का अर्थ दुख हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि खगोल विद्या के क्षेत्र में, खगोल विद्या के क्षेत्र में विश्व प्रसिद्ध कौन है, तो आर्यभट्ट हैं। कौन है, आर्यभट्ट हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, पहला क्वेश्चन की रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक। पहला क्वेश्चन है कि कबीर डॉट डॉट के कवि थे, कबीर भक्ति काल के कवि थे। यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? भक्ति काल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि सत्य के प्रयोग के लेखक, सत्य के प्रयोग के लेखक महात्मा गांधी हैं, ठीक, यहाँ पे महात्मा गांधी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि करिश्मा का अर्थ डॉट डॉट होता है, करिश्मा का अर्थ चमत्कार होता है। देखिए बार बार क्वेश्चन वही रिपीट कर रहा है, ठीक, इससे आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि मतवाला के संपादक, मतवाला के संपादक कौन है? तो यहाँ पे निराला हो जाएगा, यहाँ पे निराला हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि खेमा, खेमा डॉट डॉट पर आधारित आधारित कहानी है, खेमा किस पे आधारित कहानी है? तो ये आपका बाल मजदूरी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बाल मजदूरी, यहाँ पे बाल मजदूरी लिख दीजिएगा, ठीक। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपको हम बता दें कि ये आप पूरा क्वेश्चन को कर लीजिए, हमारे पास जितना भी पेपर आएगा, यदि Original paper आता है तो इसी चैनल पे आएगा, यदि नहीं आता है तो ये पूरा क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए। सबसे पहले आपको कर्तव्य है कि ये पूरा वीडियो को आपको देखना, पूरा क्वेश्चन को आप पढ़ लीजिए, इसी में से आपका क्वेश्चन आएगा। यदि हमारे पास ओरिजिनल आता है तभी हम प्रोवाइड करा पाएंगे, ऐसे हम प्रोवाइड नहीं करा पाएंगे, ठीक। तो सबसे पहले आपका कर्तव्य है ये वीडियो को, पूरा वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि इसी से आपका प्रश्न आएगा, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, ठीक। तो इस वीडियो को देख लीजिए, यदि ये प्रश्न पत्र हमारे पास आता है तो हम आपको ज़रूर हंड्रेड परसेंट आपको देंगे, और नहीं आता है तो, तो आपको इसी से काम चलाना पड़ेगा, इससे अच्छा नंबर आपको आ जाएगा। कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा इसे कितना आया है, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं, मिलान कीजिए स्तंभ क को स्तंभ ख से। पहला है आपका कि उदित हुआ सौभाग्य मुदित, उदित हुआ सौभाग्य मुदित, महलों में, महलों में उजियाली छाई, यहाँ पे चार में हो जाएगा, चार नंबर में हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे कि जाड़े की रात पहाड़ पर, जाड़े की रात पहाड़ पर रो रहा है हिरन, यहाँ पे एक नंबर में हो जाएगा। हो मेरे दम से यूं ही, हो मेरे दम से यूं ही मेरे वतन की जितन जिनत, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाँच में हो जाएगा। अगला है देख कर बाधा विभित, देख कर बाधा विभित बहु विघ्न घबराते नहीं, दो में हो जाएगा। अगला है धन्य धन्य जदुवंश, जदुवंश मणि, जदुवंश मणि दीनन पय अनु, अनु, अनुकूल, तो यहाँ पे तीन नंबर में हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सही विकल्प के सामने आपको विकल्पों के सामने सही का निशान लगाना है, ठीक। चलिए देखते हैं इसका क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि सुदामा कृष्ण, सुदामा कृष्ण के कौन थे? देखिए फिर से एक क्वेश्चन आ गया है, सुदामा कृष्ण के कौन थे? तो सखा थे, बाल सखा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि आकस्मिकता का अर्थ होता है, आकस्मिकता का अर्थ क्या होता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे?
प्रतिष्ठा हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि चमक चमक उठी सन संतावन में वह, सन संतावन में वह, इसका क्या हो जाएगा यहाँ पे? तलवार हो जाएगा। सन संतावन में वो तलवार पुरानी थी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि खुशबू रचते हैं हाथ कविता के लेखक हैं, तो कविता के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? अरुण कमल हो जाएगा, ठीक। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका कि ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम निंदा है, इस पंक्ति के लेखक हैं, इस पंक्ति के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दिनकर हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि दिए गए विकल्पों में सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाएं, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक। ये आपका टोटल दस मार्क्स का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि पुस्तकालय का संधि विच्छेद है, पुस्तकालय का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो पुस्तक जोड़ आलय, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा, पुस्तक जोड़ आलय हो जाएगा, ठीक। कुछ क्वेश्चन आपका और बचा हुआ है, उतना क्वेश्चन आप कर लीजिए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि निम्नलिखित शब्दों में विशेषण चुनिए, विशेषण चुनिए, तो इसका क्या हो जाएगा? लाल हो जाएगा, लाल जो है विशेषण है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि बच्चे की दुआ कविता में कवि ने क्या संदेश दिया, कवि ने क्या संदेश दिया, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे देख लेते हैं, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा कि नेक राह पर चलना, नेक राह पर चलने का दिया था, ठीक, संदेश दिया था, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि कान देना मुहावरे का अर्थ है, तो कान देना क्या होता है? ध्यान देना होता है। दूसरे को उस्काना, कान देना, दम दम मारना, सिर चिढ़ाना, ध्यान देना, यहाँ पे क्या हो जाएगा? ध्यान देना हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि झांसी की रानी कविता के कविता के रचयिता कौन है, कविता के रचयिता कौन है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, सुभद्रा कुमारी चौहान हो जाएगा, सुभद्रा कुमारी चौहान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है दो नंबर, दो नंबर क्वेश्चन है आपका कि पाठ के आधार पर सही के सामने सही चिन्ह लगाएं, गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाएं, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है कि सिरचन सिरचन कारीगर था, तो इसका एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि चिंता चिता समान होती है, चिंता चिता समान होती है, एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि संजू को डायरी लिखने की प्रेरणा दीदी से मिली थी, तो एकदम आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका कि खेमा कहानी बाल मजदूरी पर आधारित है, एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका निराला को दीनबंधु कहा गया है, ये एकदम सही हो जाएगा, ठीक। इसमें टोटल आपका सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि स्तंभ क क के शब्दों का मिलान स्तंभ ख के अर्थों से कीजिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, देख लीजिएगा स्तंभ क में स्तंभ ख में, तो चलिए मिलान करते हैं। कटक है आपका क्या है? कटक, तो कटक क्या हो जाएगा? कटक कांटा हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट है आपका सटीक, तो सटीक का क्या हो जाएगा यहाँ पे? सटीक का उपयुक्त हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट है आपका अधर, आपका क्या हो जाएगा? अधर, अधर का क्या हो जाएगा यहाँ पे? ओठ हो जाएगा, ओष्ठ। नेक्स्ट है आपका विलीन, तो विलीन का क्या हो जाएगा यहाँ पे? समाप्त हो जाएगा। नेक्स्ट आपका उन्नत, तो यहाँ पे ऊंचा हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका थोड़ा सा प्रश्न अब अब और बचा, आपका पूरा क्लियर हो जाएगा एकदम टोटल प्रश्न इसी से आएगा। हो सके तो इस वीडियो का आप दो बार देख लीजिए, लेकिन आप पढ़ाई सब छोड़ दीजिए, हो सके तो इस इसी वीडियो को दो बार देख लीजिए, ठीक। आपका पूरा के हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। कोई बच्चे कम से कम एक बार जरूर देख के जाइएगा, हम ये बोलेंगे, ठीक। और बाद में आप बताइएगा एग्जाम के बाद कि आपका कितना प्रश्न इससे लड़ा, कितना आपको हेल्प हुआ, ठीक। Original paper प्रश्न पत्र आएगा तब तो हम डालेंगे, नहीं आ पाएगा तो हम कैसे डालेंगे, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं कि स्तंभ क को स्तंभ ख से मिलान कीजिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक। तो आपका है अगला पहला क्वेश्चन है कि कथा सम्राट, तो कथा सम्राट क्या हो जाएगा यहाँ पे? मुंशी प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद हो जाएगा। कथा कथा सम्राट क्या हो जाएगा? कथा सम्राट मुंशी प्रेमचंद हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे कि देश रत्न, देश रत्न किसे कहते हैं? तो आप जो हमारे प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उसी उन्हें देश रत्न कहा जाता था, ठीक। नेक्स्ट है आपका कि मैथिल कोकिल, मैथिल कोकिल का क्या हो जाएगा यहाँ पे? विद्यापति हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट है आपका कि भारत कोकिला, भारत कोकिला किसे कहा जाता था? तो सरोजिनी नायडू को कहा जाता था, ठीक। नेक्स्ट है आपका क्या है? लोकनायक, लोकनायक जन जननायक कर्पूरी ठाकुर हो जाएगा, लोकनायक कर्पूरी ठाकुर जयप्रकाश नारायण हो जाएगा, कर्पूरी ठाकुर बोल रहे हैं, जयप्रकाश नारायण हो जाएगा, लोकनायक हो जाएगा, जननायक कर्पूरी ठाकुर होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो नंबर, दो नंबर क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि खाली जगहों को भरिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक। पहला क्वेश्चन आपका है कि चित्रा ने अर्जुन को पाया, शिव से मिली, शिव से मिली कल्याणी की भवानी होगा यहाँ पे, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? भवानी हो जाएगा, ठीक। यहाँ पे आपका भवानी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि पीपल कविता के रचयिता, पीपल कविता के रचयिता कौन है? तो गोपाल सिंह नेपाली हो जाएगा, ठीक, गोपाल सिंह नेपाली हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि ठेस कहानी के लेखक, ठेस कहानी के लेखक फणीश्वरनाथ रेणु हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि चिकित्सा का चक्कर, चिकित्सा का चक्कर क्या है? या कि यहाँ पे व्यंग हो जाएगा, ठीक, व्यंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि सुदामा चरित्र में, सुदामा चरित्र में मित्रता महत्व दर्शाया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे तीन नंबर कि दिए गए विकल्पों में सही के सामने सही का निशान लगाए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन आपका है ईर्ष्या से बचने का उपाय है, ईर्ष्या से बचने का उपाय क्या हो जाएगा? तो मानसिक अनुशासन हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि दीन बंधु निराला किस विद्या की रचना है, किस विद्या की रचना है? तो ये आपका जीवनी है, ठीक, ये आपका जीवनी हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि बच्चे के दुआ कविता के कवि हैं, कविता के कवि कौन है? तो मोहम्मद इकबाल हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि कबीरदास ने मनुष्य की तुलना किससे की है? मनुष्य की तुलना किससे की है? झरने की पानी से किया है, ठीक। चलिए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि मंजुल का अर्थ होता है, मंजुल का अर्थ क्या होता है? तो सुंदर होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है, पहला क्वेश्चन कि स्तंभ क को शब्दों के मिलान स्तंभ ख के अर्थों के साथ कीजिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है। स्तंभ क को स्तंभ ख से मिलान करना है। पहला है आपका ठेस, ठेस के लेखक कौन है? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे ठेस के लेखक कौन अभी बताए तो फणीश्वरनाथ रेणु हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है ईदगाह, ईदगाह के क्या हो जाएगा? प्रेमचंद हो जाएगा। पीपल है तो पीपल के अभी बताए थे आपका क्या हो जाएगा? गोपाल सिंह नेपाली हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चे की दुआ, बच्चे की दुआ मोहम्मद इकबाल हो जाएगा, बच्चे की दुआ मोहम्मद इकबाल हो जाएगा। और लास्ट है आपका बाल गोविंद भगत, तो रेखा चित्र हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि खाली खाली स्थानों को उपयुक्त शब्दों से भरिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि जिंदगी जिंदगी को मेरी, जिंदगी को मेरी परवाने की सूरत या रब, सूरत हो जाएगा यहाँ पे, परवाने की सूरत या रब, तो परवाने हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि सतगुरु धारा निर्मल बाहे वामय वामय माया धोई रे, माया यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वह स्वयं वीरता की अवतार, तो वीरता हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट है आपका कि बड़े न हुजे गुणन बिरी बिनु बिरद बिरद बड़ाई पाए, बिरद बुराई पाए, बुराई नहीं बड़ाई होगा, बड़ाई पाए, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि संध्या को अब दिन जाता ढल, संध्या को दिन जाता ढल, सूरज चलते हैं अस्ताचल, तो सूरज हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे कि सही विकल्पों के सामने सही का निशान लगाएं, ठीक। चलिए तो देखते हैं पहला क्वेश्चन है विक्रमशिला किस विद्या की रचना है? विक्रमशिला किस विद्या की रचना है? तो इसका सही आंसर निबंध हो जाएगा, ठीक, ये आपका निबंध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि सांध्य का अर्थ क्या होता है? सांध्य का अर्थ क्या होता है? तो यह निकट हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि निरुत्तर का विच्छेद करें, निरुत्तर का विच्छेद करें तो निहजुर उत्तर हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि पंचवटी कौन समास है? पंचवटी कौन समास है? तो ये आपका बहुव्रीहि हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है पंचवटी, पंचवटी द्विगु समास है, ठीक, ये आपका पंचवटी द्विगु समास हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और लास्ट क्वेश्चन की ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम क्या है? तो निंदा हो जाएगा। देखिए एक ही प्रश्न को बार बार रिपीट किया जा रहा है, आप सभी प्रश्न को ध्यान से देखिएगा, आपका इसी में से आपका टोटल प्रश्न लड़ने वाला है, इतना से बाहर आपका कभी नहीं पूछेगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका खाली स्थानों को उपयुक्त शब्दों से भरिए, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन आपका कि जयमाला जयमाला छापे तिलक सरै न सरै न दूजो कामू, दूजो हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट है आपका कि जो कभी अपने समय को यो गवाते हैं नहीं, तो गवाते हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि कबीर निर्गुण, कबीर निर्गुण निर्गुण ब्राह्मण के उपासक थे, तो निर्गुण हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि बिहारी रीतिकाल के कवि थे, ठीक, रीतिकाल हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि पीपल कविता में, पीपल कविता में प्राकृतिक सौंदर्य है, प्राकृतिक सौंदर्य है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका मात्र अब थोड़ा सा प्रश्न और बचा है, मात्र थोड़ा सा प्रश्न, ठीक। तो चलिए सही के सामने सही का निशान लगाते हैं। पहला क्वेश्चन है, सुदामा की किस दशा को देखकर श्री कृष्ण रोने लगे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दीनहीन को, ठीक। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे कि रानी लक्ष्मीबाई का संघर्ष किस क्रांति से संबंधित है? किस क्रांति से संबंधित है? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे ग नंबर कि वंचित लोगों के बच्चों से संबंधित कविता कौन सी है? कविता कौन सी है? इसका ग का क्या हो जाएगा यहाँ पे? दो नंबर हो जाएगा, बच्चे की दुआ हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि बिहारी ने अपने बाधा हरने की के लिए किस किनसे विनती की है? किनसे विनती की है? इसका सही आंसर राधा से हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि श्रीचंद कहानी का पात्र है, कृष्ण श्रीचंद ठेस कहानी का पात्र है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पे है कि स्तंभ क के शब्दों का मिलान स्तंभ ख के ख ख में उनके अर्थों से कीजिए, जो कि स्तंभ क को स्तंभ ख से मिलाना है, ठीक। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। आरंभ, पहला है आरंभ, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? आरंभ का ये मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे? आरंभ मतलब अंत हो जाएगा, ठीक, आरंभ अंत हो जाएगा। शूल, शूल का क्या हो जाएगा? फूल हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कायर, तो कायर का क्या हो जाएगा? वीर हो जाएगा, ठीक, विपरीत शब्द से करना है, ठीक। नेक्स्ट है आपका कठिन, तो कठिन का क्या हो जाएगा यहाँ पे? सरल हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका सपूत, तो सपूत का क्या हो जाएगा? कपूत हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बस यही आपका जितना दिख, दिख रहा है इतना ही आपका लास्ट क्वेश्चन है, ठीक।
चलिए तो लास्ट क्वेश्चन है आपका इतना। चलिए तो क्वेश्चन नंबर एक है आपका कि स्तंभ क को स्तंभ ख से मिलान करना है, जो कि आपका ये दस मार्क्स का क्वेश्चन ठीक। पहला है आपका ईदगाह, ईदगाह के लेखक कौन है? अभी बताए थे प्रेमचंद हो जाएगा, ईदगाह के प्रेमचंद हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे ठेस, ठेस के फणीश्वरनाथ रेणु आपको याद हो गया होगा। खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ अरुण कमल हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका अशोक का शस्त्र त्याग, अशोक का शस्त्र त्याग बंशीधर श्रीवास्तव। नेक्स्ट है आपका रानी लक्ष्मीबाई, रानी लक्ष्मीबाई का सुभद्रा कुमारी चौहान हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सही मिलान है, सही है जहाँ सही का निशान लगाएं। खेमा किस विद्या की रचना है? खेमा किस विद्या की रचना है? तो कहानी है। नेक्स्ट है आपका कर्पूरी ठाकुर कौन थे? तो कर्पूरी ठाकुर कौन थे? तो गरीबों के मसीहा थे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कबीर ने किसका विरोध किया? कबीर ने किसका विरोध किया था? तो सामाजिक कुरीतियों का, ठीक। नेक्स्ट है आपका कि उत्कर्ष का अर्थ क्या होता है? उत्कर्ष का अर्थ क्या होता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? उत्तम हो जाएगा। उत्कर्ष मतलब उत्तम हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि खुशबू का विपरीत शब्द क्या है? खुशबू का विपरीत शब्द क्या है? तो बदबू हो जाएगा, ठीक। चलिए तो इतना आपका अब लास्ट प्रश्न बचा है, ठीक। तो आप अपने जिला का नाम कमेंट में जरूर लिख दीजिएगा। हमारे पास जितना पेपर आएगा उतना पेपर आपको करा देंगे, नहीं आएगा तो इसी प्रश्न को आपको एक बार और आपको देख लीजिएगा, आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। और आपका हंड्रेड परसेंट हम बोल रहे हैं, इससे बाहर आपका कुछ नहीं आएगा, इससे बाहर आपका कुछ नहीं आएगा। बस इतना आपको पढ़ना है, इतना पढ़ लीजिएगा तो आपका पूरा जो क्वेश्चन है क्लियर हो जाएगा, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एक से देखते हैं। और आपका सभी सब्जेक्ट का वीडियो कराया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक है, वहाँ पे जाकर सभी वीडियो जरूर देख लीजिएगा। आपका अंग्रेजी का, Hindi का भी करा चुके हैं पहले से वीडियो, तो वो भी वीडियो देख के ही जाइएगा, ठीक। सभी वीडियो देख लीजिएगा, आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा जाएगा। इस एग्जाम में आपको पास होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक। तो चलिए देखते हैं लास्ट प्रश्न है आपका यहाँ पे कि इस वसुधा, इस वसुधा का यह वन्य प्रांत है, दूर अलग एकांत डॉट डॉट, तो इसका क्या हो जाएगा? शांत हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि सरिता का पर्यायवाची क्या होगा? तो सरिता का पर्यायवाची नदी होता है, ठीक। नेक्स्ट है आपका कि नील का विशेषण है, नील का विशेषण क्या हो जाएगा? नीलिमा हो जाएगा, नीलिमा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे कि कुछ लोगों का सौंदर्य रात में बढ़ जाता है, वैसे ही वैसे ही डॉक्टर की फीस रात में बढ़ जाती है, ठीक। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे कि हामिद ने मेले में, हामिद ने मेले में चिमटा खरीदा, चिमटा यहाँ पे खरीदा था।
तो चलिए आपका ए टू जेड आपका प्रश्न करवा दिए हैं। ए टू जेड हमारे पास जितना भी प्रश्न आएगा आपको करवाएंगे, नहीं आएगा तो इसी से काम चलाना पड़ेगा। अपने जिला का नाम जरूर कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपके अंतिम एग्जाम तक आपके साथ रहेंगे। ऐसे ही आपके पास पेपर लाते रहेंगे, हमारे पास जितना पेपर आते रहेगा इसी चैनल पर आएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। एक काम जरूर कीजिएगा, आपका प्रश्न लड़ेगा तो कमेंट आपको जरूर करना है, तभी हम प्रश्न करवाएंगे, अन्यथा हम प्रश्न नहीं करवाएंगे आपका। ठीक, आपका प्रश्न जितना लड़ेगा जितना लड़ेगा उतना ही आपको कमेंट करना है कि आपका जितना प्रश्न लड़ेगा उतना प्रश्न आप आके कमेंट कर दीजिएगा कि हमारा इतना प्रश्न लड़ा था। सभी प्रश्न लड़ जाएगा तो सभी प्रश्न कर दीजिएगा कि सभी प्रश्न सही हमारा लड़ गया। ठीक, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और सभी वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके सभी वीडियो जरूर देख लीजिएगा। जिला का नाम जरूर कमेंट कर दीजिएगा। धन्यवाद।